अब आपको आवाज की कॉपी करके आउडियो फ्रॉड कैसे होता ये भी बताता हूँ आजकल मार्केट में एक नए तरह का उनलाइन फ्रॉड आया हुआ इसका नाम है वाइस क्लोनिंग फ्रॉड इसमें साइबर ठग एई आई की मदद से आपकी आवाज की हूबा हूप कॉपी कर ले रहे हैं मतलब फोन पर बात करने के दौरान आपकी आवाज बात करने का तरीका सब कुछ कॉपी हो जाएगा इसके बाद ये लोग आपके परिवार, रिष्टेदार या किसी दोस्त को फोन करेंगे और आपकी आवाज में उससे कहेंगे कि आप किसी मुसीबत में फस गए हैं आपका मुबाइल खराब हो गया और अचानक पैसे की जरूरत पढ़ गई कि अब आपको तो लगे है कि आवाज तो सेम है तो आप इसके लिए अलग से बार कोर्ट भेज देंगे आपको क्यूंकि आपका फोन तो काम नहीं कर रहा है वो ये भूलेगा कि मैं मुसीबत में फसा हूँ, मेरा फोन काम नहीं कर रहा है यार एक काम करें इतना कर पाँच हजार उपए बेज दें मान लिजेगे एक एक्जामपल देगा आवाज मैच कर रही है आप फस गए पाँच हजार उपए तो बोलेगा कि यार मेरा फोन काम नहीं कर रहा है तो फलाने के नंबर से बेज रहा हूँ तो आपको शक भी नहीं होगा कि दूसरे नंबर से बारकोड क्यों आ रहा है इस जल्दबाजी में आपके परिवार के लोग या दोज पैसा ट्रांसफर कर देंगे क्योंकि आवाज वही है जो आपकी है ये तो सिर्फ एक उदारण है ये साइबर ठग आपकी आवाज को कॉपी करके बहुत से बहाने बताकर पैसा ट्रांसफर करवाते है जैसे एक्सिडेंट हो गया पर्स चोरी हो गया है इसके लावा ये ठग इस नकली आवाज से डेबिट या क्रेडिट कार्ड की डीटेल भी पूछ लेते है आपके पास दूसरे नंबर से आ रहा है जिसमें आपका कोई अपना फोन कर रहा है और कह रहा है कि मेरे साथ ये हो गया वो हो गया मदद करो पैसा दो तो उसको बोलिए रखो और फिर अपने रिष्टिदार के खुद के नंबर पे फोन कीजिए तुमने ऐसा फोन किया था की नहीं इस फ्रॉड के बारे में आप में से बहुत से लोग जानते भी नहीं होगे लेकिन ये फ्रॉड सिर्फ भारत में नहीं बलकि अमेरिका और यूरोप जैसे बड़े-बड़े देशों में हो रहा है ये फ्रॉड कितनी बड़ी मुसीबत बनने वाला है इसके आकड़े कुछ आपको बताता हूँ भारत में वाइस क्लोनिंग फ्रॉड के शिकार हुए चार लोगों पर एक सर्वे हुआ इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हो गए चार हजार लोगों पे सर्वे हुआ इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हो गए यानि ये लोग पहचान ही नहीं पाए कि फोन करने वाला कोई अपना नहीं बलकि ठाग है सोची कितनी सेम आवाज होती हो चार हजार में से 85% लोग फस गए इसके लावा करीब 2000 लोग ऐसे थे जिन्होंने 50,000 रुपए ट्रांस्वर भी कर दिये इन 4000 लोगों में से 46% लोगों को माता पिता की आवाज में कॉल आई थी 34% को पत्री के आवाज में कॉल आई थी और 20% लोगों को उनके बच्चों के आवाज में कॉल की गई थी तो अगली बार बहुत ध्यान रखिए ये AI ये सब चीज़ें जो आ रही हैं ये इस तरह का खत्रा भी पैदा कर रही है फोन आए मदद के लिए तो काट के खुद फोन लगाई ये और पता कीजिए कि वही आदमी है कि ने जिसके आवाज बताई चाले